Hello Namaste and welcome to Movies Illustrator. आज हम 2007 में रिलीज एक live action animated musical fantasy romantic movie के बारे में बात करेंगे, जिसका नाम है एन्चांटेड। मूवी की शुरुआत animated fairy tale kingdom of Andalasia से होती है। ये दुनिया एनिमेटेड होती है। यहाँ की एविल जादूगरनी नेरिसा, जो कि रूथलेस और मीन है। यहाँ नेरिसा इस बात के लिए परेशान थी कि अगर उसके स्टेपसन एडवर्ड को उसका ट्रू लव मिल जाएगा तो उसका किंगडम उससे छिन जाएगा। इसीलिए नैरिशा अपने सर्वेंट नथेलियन को हमेशा एडवर्ड के पीछे लगाए रहती है, ताकि एडवर्ड फालतू के कामों में बिजी रहे। एडवर्ड और नथेनियल ट्रोल्स को हंट करते थे। इधर हम एडवर्ड के ट्रू लव जिजेल को देखते हैं, जो कि जंगल में ही एक ट्री हाउस में रहती है। वो वहाँ अपने एनिमल फ्रेंड्स के साथ रहती है। एक दिन एक ट्रोल जिजेल पर अटैक कर देता है, जिससे बचाने की कोशिश में जिजेल प्रिंस से टकरा जाती है और जिजेल को देखते ही एडवर्ड उससे मैरिज के लिए प्रपोज करता है, क्योंकि वही उसका ट्रू लव थी। नेक्स्ट डे जिजेल वेडिंग के लिए तैयार होकर कैसल पर पहुंचती है तो वहाँ नैरिसा एक बूढ़ी विच के अवतार में आती है। वो जिजेल को बहाने से एक विशिंग वेल पर लेकर जाती है और जब वो विश करती है तो वो जिजेल को उसमें धक्का दे देती है। उस वेल में गिरते हुए जिजेल एनिमेटेड वर्ल्ड से ह्यूमन रियल वर्ल्ड में पहुंच जाती है और न्यूयॉर्क सिटी में पहुंच जाती है। न्यूयॉर्क सिटी और ऐसी दुनिया देखकर वो बहुत ही सरप्राइज थी, क्योंकि उसने आज तक ऐसा कुछ नहीं देखा था। वो इतनी भीड़ भाड़ में सबसे बात करने की कोशिश करती है, पर उसकी बात करने के तरीके भी अलग थे, सो कोई उसकी बात पर ध्यान नहीं देता। ऐसे में वो एक भिखारी से भी हेल्प मांगती है, पर वो आदमी उसका क्राउन ही छीन कर भाग जाता है। अब सीन शिफ्ट होता है तो हम वहाँ रॉबर्ट फिलिप को देखते हैं, जो कि बाय प्रोफेशन एक डाइवोर्स लॉयर है और आज अपने ऑफिस में एक डाइवोर्स ही करवा रहा है। वो अपने ऑफिस से अपनी बेटी मॉर्गन फिलिप के साथ घर की ओर जाने लगता है। रॉबर्ट की वाइफ मर चुकी है और वो अपनी बेटी की देखभाल अकेले ही कर रहा था। रास्ते में जब टैक्सी एक जगह रुकती है तो मॉर्गन जिजेल को देख लेती है और उसे रियल प्रिंसेस समझ लेती है। वो टैक्सी से उतरकर जिजेल के पास चली जाती है और अपने डैड से रिक्वेस्ट करती है कि उसकी मदद करिए। रॉबर्ट जिजेल से बात करने की कोशिश करता है, जहां उसे जिजेल की बातें समझ ही नहीं आती और वो सोचता है कि घर जाकर पुलिस को कॉल कर देगा और इसीलिए वो उसे अपने घर ले आता है। रॉबर्ट घर पहुंचकर पुलिस को कॉल करने की कोशिश करता है, जहां तब तक जिजेल सोफे पर ही सो जाती है और बाहर काफी बारिश भी हो रही थी। सो रॉबर्ट उसे सोने देता है कि कल मॉर्निंग में उसे उसके घर छोड़ देगा। इधर हम एडवर्ड और चिपमंक टिप को एनिमेटेड वर्ल्ड से ह्यूमन वर्ल्ड में आते हुए देखते हैं, जहां वो भी अब न्यूयॉर्क सिटी पहुंच गए थे जिजेल को रेस्क्यू करने। पर टिप रियल वर्ल्ड में आकर अपने बात करने की एबिलिटी को खो चुका था। इधर नारिसा जब ये देखती है कि एडवर्ड जिजेल को रेस्क्यू करने गया है तो वो उनके पीछे नथालियन को भेज देती है कि जाकर जिजेल को मेरा दिया हुआ एप्पल खिला देना, इससे वो मारी जाएगी। जिजेल सुबह जब रॉबर्ट के घर में उठती है तो घर को काफी गंदा पाती है। वो गाना गाकर अपने एनिमल फ्रेंड्स को बुलाती है, जहाँ सिटी के बहुत सारे मक्खी, पिजन्स, कॉकरोच और बर्ड्स आ जाते हैं और साथ में गाना गाते हुए सब पूरे घर की सफाई करने लग जाते हैं। रॉबर्ट और मॉर्गन जाग जाते हैं और इतने सारे एनिमल्स और बर्ड्स को घर में देखकर उन्हें बाहर भगाते हैं। इधर वो जिजेल को ढूंढते हैं जो कि शावर ले रही थी, पर फिसलने की वजह से जिजेल रॉबर्ट के ऊपर गिर जाती है और उसी वक्त वहां नैन्सी ट्रिमाइन जो कि रॉबर्ट की गर्लफ्रेंड थी वो आ जाती है और दोनों को ऐसे देखकर नाराज होती है। पर आज रॉबर्ट की बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है, सो वो मॉर्गन को स्कूल छोड़कर जिजेल को अपने ऑफिस ले जाता है, जहां वो अपने असिस्टेंट को उसके घर का पता लगाने के लिए बोलकर मीटिंग अटेंड करने जाता है। जिजेल वहां एक डाइवोर्स कपल को देखती है और क्योंकि दोनों अलग हो रहे थे इसीलिए वो रोने लग जाती है। वो कपल इससे अनप्रोफेशनल मानता है और वहां से चला जाता है। रॉबर्ट की असिस्टेंट भी जिजेल के घर का पता नहीं लगा पाई थी। रॉबर्ट अब इन सबसे काफी परेशान हो रहा था क्योंकि उसकी नौकरी भी खतरे में आ गई थी। सो वो उसे बाहर पार्क में लाकर कुछ पैसे देता है और वहां से जाने के लिए बोल देता है। जिजेल उसे वहां से बाय करके चली भी जाती है, पर जब रॉबर्ट उसे एक बार मुड़ कर देखता है तो पाता है कि जिजेल ने अपने सारे पैसे एक दूसरी लेडी को दे दिए हैं और वहां से जा रही थी। रॉबर्ट उसे समझाता है कि ऐसे अपने पैसे किसी और को मत दो और जिजेल की मासूमियत देखकर वो उसकी हेल्प करने के लिए फिर से अपने साथ ले आता है। जब वो लोग पार्क में वॉक कर रहे थे तभी नथालियन वहाँ एप्पल सेलर बनकर जिजेल को जहर वाला एप्पल खाने के लिए दे देता है, पर जिजेल उसके गिर जाने के कारण एप्पल नहीं खा पाती। जब जिजेल को पता चलता है कि नैन्सी और रॉबर्ट की फाइट हो रखी है तो वो नैन्सी को मनाने के लिए एक फ्लावर बुके, दो बर्ड्स और एक बॉल इनविटेशन के साथ नैन्सी को भेजती है, जिसे नैन्सी बहुत खुश होती है और रॉबर्ट को माफ भी कर देती है। इसके बाद रॉबर्ट और जिजेल एक रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हैं। तब नथालियन फिर से एक एप्पल ड्रिंक लेकर वहां पहुंच जाता है और जिजेल को पीने के लिए बोलता है। जिजेल उसे पीने ही वाली होती है कि टिप वहां आकर उसे गिरा देता है। जिजेल टिप को देखकर पहचान जाती है और उससे बातें करने लग जाती है कि रॉबर्ट उसे देखकर डर जाता है और नथालियन उस पर हमला कर देता है। इतने में टिप ने जिजेल को बता दिया था कि एडवर्ड यहाँ आ गया है, लेकिन नथालियन ये नहीं चाहता था कि जिजेल को एडवर्ड का पता चले। तो जब टिप पिज्जा के नीचे छुपता है तो नथालियन वो पिज्जा ही उठाकर अवन में डाल देता है, पर टिप कैसे भी बच जाता है। इधर एडवर्ड टीवी में जिजेल और रॉबर्ट को देखकर उनका एड्रेस देख लेता है और उनकी बिल्डिंग पर भी पहुँच जाता है, लेकिन उसे अपार्टमेंट नंबर नहीं पता था, सो वो हर एक अपार्टमेंट की बेल बजाकर जिजेल को पुकारता है। रात में रॉबर्ट जिजेल को समझाने की कोशिश करता है कि ये असली वर्ल्ड है और यहाँ एडवर्ड का वेट मत करो, क्योंकि ऐसा नहीं होता, जिस पर जिजेल थोड़ी नाराज होती है और रॉबर्ट उससे सॉरी भी बोलता है। दोनों यहाँ मोमेंट शेयर करते हैं, पर रॉबर्ट नैन्सी के साथ कमिटेड था, सो वो अपने आप को कंट्रोल करता है। नेक्स्ट मॉर्निंग सब साथ में ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं कि तभी एडवर्ड उसके फ्लैट का बेल बजाता है। जिजेल बहुत ही एक्साइटेड होती है और एडवर्ड से मिलती है। जिजेल रॉबर्ट को अपना फ्रेंड बताकर इंट्रोड्यूस करती है। एडवर्ड जिजेल के लिए गाना गाने लगता है, पर सरप्राइजिंगली जिजेल अब गाना नहीं गा रही थी। रियल वर्ल्ड में इतने दिन रहने के बाद अब वो ह्यूमन की तरह बनती जा रही थी। जब जिजेल एडवर्ड से बोलती है कि शादी से पहले वो उसके साथ डेट पर जाना चाहती है ताकि वो उसे जान सके, तो एडवर्ड भी मान जाता है। जिजेल रॉबर्ट को गुड बाय बोलकर एडवर्ड के साथ चली जाती है। नेरिसा नथालियन पर बहुत गुस्सा कर रही थी क्योंकि वो अब तक जिजेल को मार नहीं पाया था और अब बस एक ही जहर वाला एप्पल भी बचा हुआ है। सो वो डिसाइड करती है कि वो खुद वहाँ आएगी और जिजेल को एप्पल खिलाएगी। इधर रॉबर्ट के ऑफिस में जिस कपल का डाइवोर्स होने वाला था वो सब साथ रहने का डिसाइड कर रहे थे और ये सब जिजेल की बातों की वजह से हुआ था। एडवर्ड और जिजेल डांस बॉल में जाने का डिसाइड करते हैं और बॉल में जाने के लिए जिजेल के पास ड्रेस नहीं थी, सो जिजेल मॉर्गन के पास जाती है, जहां दोनों खूब शॉपिंग करते हैं और पार्लर में तैयार भी होते हैं। मॉर्गन को जिजेल के साथ टाइम बिताना ऐसा लग रहा था जैसे वो अपने मॉम के साथ शॉपिंग कर रही हो। इधर नैरिसा भी ह्यूमन वर्ल्ड में आ जाती है और अपने मैजिक से उनका पता लगाकर उसी जगह पर पहुंच जाती है। जिजेल और एडवर्ड जब डांस बॉल में पहुंचते हैं तो एडवर्ड की नजर उसे हटती ही नहीं है। नैन्सी को एडवर्ड काफी पसंद आता है और वो उसके साथ डांस करने चल देती है और इधर रॉबर्ट और जिजेल साथ में डांस करने लग जाते हैं। जिजेल को जैसे एडवर्ड के लिए फील करना चाहिए वो रॉबर्ट के लिए वैसा फील कर रही थी। अब एडवर्ड जिजेल को लेकर वहां से वापस जाने लगता है, जिस पर जब जिजेल रॉबर्ट और नैन्सी को किस करते हुए देखती है तो उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, लेकिन उसे ये नहीं समझ आ रहा था कि आखिर वो ऐसा क्यों फील कर रही है। जब नैरिसा जिजेल को अकेले वहां देखती है तो नैरिसा ओल्ड लेडी बनकर फिर से उसके पास आ जाती है और जहर वाला एप्पल देखकर उसे कहती है कि इसे खाने के बाद वो इस वर्ल्ड की सारी मेमोरीज भूल जाएगी। जिजेल इतनी दुखी थी कि वो ये सब भूलना चाहती थी और वो एप्पल लेकर खा लेती है।
नेरिसा फिर उसे वहाँ से लेकर जाने लगती है कि तब तक एडवर्ड वहाँ आ जाता है और जिजेल को उसे वहाँ से नहीं ले जाने देता। रॉबर्ट भी जिजेल को बेहोश देखकर वहाँ आ जाता है और नथालियन यहाँ नेरिसा की सारी सच्चाई सबके सामने बता देता है कि ये सब नेरिसा का किया हुआ है और ट्रू लव किस ही अब जिजेल को बचा सकता है। एडवर्ड तुरंत जिजेल को किस करने जाता है, जहाँ उसके किस का जिजेल पर कोई असर नहीं होता। अब बारह बजने ही वाले थे और इसके बाद जिजेल मारी जाएगी। तब एडवर्ड सोचता है कि जिजेल इस वर्ल्ड में इतनी देर क्यों रुकी हुई थी। वो रॉबर्ट की वजह से ही यहाँ रुकी थी और इस बॉल में भी आना चाहती थी। एडवर्ड रॉबर्ट को जिजेल को किस करने के लिए बोलता है, जिस पर नैन्सी भी समझ चुकी थी कि रॉबर्ट जिजेल को ही पसंद करता है, सो वो उसे यही करने को कहती है। रॉबर्ट आगे बढ़कर जिजेल को किस करता है और जिजेल होश में आ जाती है। नेरिसा जिजेल को फिर से ज़िंदा देखकर बहुत गुस्सा होती है और अपने मैजिक से एक ड्रैगन में चेंज हो जाती है और रॉबर्ट को उठाकर बिल्डिंग के टॉप पर चली जाती है। जिजेल इधर एडवर्ड को स्वॉर्ड लेकर नारिसा के पीछे चला जाता है, जहां वो उसकी टेल पर हमला भी करता है, पर नारिसा अब बिल्कुल टॉप पर पहुंच गई थी, जहां बिल्डिंग का टॉप उसके भार को उठा नहीं पाता और वो नीचे गिर जाती है। जब रॉबर्ट गिरने लगता है तो जिजेल छलांग लगाकर उसे बचाती है और दोनों की जान बच जाती है। नैन्सी उदास बैठी हुई थी कि एडवर्ड उसके पास आता है और उसे प्रपोज करता है, जहां नैन्सी अब एडवर्ड के साथ कार्टून वर्ल्ड में चली जाती है और दोनों वहां शादी कर लेते हैं। जिजेल और रॉबर्ट इस वर्ल्ड में रहकर शादी कर लेते हैं, जहां जिजेल एक ड्रेस बनाने की बुटीक खोल लेती है और मॉर्गन के साथ सब हैप्पीली एवर आफ्टर में रहने लग जाते हैं और मूवी यहीं खत्म हो जाती है। Subscribe and share the video with your friends and family as it motivates me to do more and more. Thank you and bye bye, tata.